असलाम अलेकुम फेर्ट और वीवर्स आई हो पालर फाइन दिस इस मुपशार इक्बाल एडवोकेट हाई कोट एंड लिगे लेक्षिडार इससे पहले हमने रेप के उपर अपना लेक्षिर अप्लोड किया अगर आप वो देखना चाहे तो वो भी आप देख सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके कोई भी शक्स जो सेंस रखता है जो जान बूज रखता है जो समझ रखता है चाहे वो मर्द है वो औरत है वो लड़का है वो लड़की है कोई भी ऐसा शक्स जो जानदार है जो इनसान है वो किसी के साथ भी ऐसा इंटर कोर्स करता है जिसकी नेचर परमिशन नहीं देती रेप की परमिशन कहीं पर भी नहीं है इसकी description के अंदर difference हो सकता है इसकी terms and condition different हो सकती है यह पूरी दुनिया के अंदर extend नहीं करते हैं बट पाकिस्तान के हम बात कर रहे हैं और इंडिया के हम बात कर रहे हैं तो इन दोनों मालिके अंदर यह दोनों section applicable होते हैं unnatural offense कोई भी शक्स चाहे वो मर्द है वो औरत है वो बच्चा है वो बुड़ा है वो मर्द है वो चाहे कोई मर्द है कोई औरत है को लड़का है को लड़की है बुड़ा है वो जवान है किसी भी age का है अगर वो कि ऐसा intercourse करता है अपने opposite के साथ अपने same gender क साथ या किसी जानवर के साथ जिसकी नेचर ने इजाज़त नहीं दी एक मर्द का मर्द के साथ इंटर कोर्स करना एक औरत का औरत के साथ इंटर कोर्स करना ये नेचर इसकी परमिशन नहीं देती तो ये दोनों अननेचरल ओफेंस के अंदर आएंगे एक मर्द किसी औरत के सा या किसी भी मर्द के साथ इंटर कोर्स करना, that is called unnatural offense. इसके इलावा, अगर कोई मर्द, कोई औरत, किसी जानवर के साथ, किसी एनिमल के साथ, इंटर कोर्स करते हैं, तो वो भी unnatural offense के अंदर फाल करेंगे. कोई भी मर्द, कोई भी औरत, बुड़ा, जवान, किसी भी एज का, unnatural तरीके से, unnatural way में, unnatural source के जरीए, इंटर कोर्स करता है, किसी औरत के साथ, किसी मर्द के साथ, किसी जानवर के साथ, अपने opposite gender के साथ, अपने same gender के साथ, किसी एनिमल के साथ, तो वो unnatural offense के अंदर फाल करेंग और यह दोनों सजाए इकठे भी हो सकती, यानकि imprisonment भी हो सकती और fine भी होगा, explanation जो है, unnatural offense की वो same rape वाली है, penetration is sufficient to criminal intercourse, necessity to the offense, described in this section, penetration is sufficient, that means, penetration का अमल है, यह sufficient होगा, इस जुरम को साबत करने के लिए, यह जरूरी नहीं है, कि एक दिन, एक माँ, जैसे कि मैंने पहले हवाला एक साल उस को अपने पास रखा जाए, penetration just one time is sufficient to commit, यह एक दफा के लिए का आपने unnatural offense commit किया, अगर penetration का अमल हो जाता है, penetrate अमल हो जाता है, इसकी सजा, punishment of unnatural offense कम से कम 2 साल और ज्यादा से ज्यादा 10 साल, और साथे जुरमान और यह दोनों सजाए इकठे भी हो सकती है, next topic, sexual abusing, sexual abusing, whoever, यहाँ पर भी word whoever का जिकर आया, unnational offense के अंदर भी word whoever का जिकर आया, but rape के अंदर a man, एक मर्द का जिकर आया, specifically, कोई भी शक्स, कोई भी औरत, कोई भी मर्द, कोई भी पूड़ा, कोई भी जवान, किसी भी शक्स को, same gender, opposite gender, किसी minor को, बड़े को, छोटे को, बज़ुर पुरा नहीं उतरते, जो reasonable word ना हो, ऐसे लफाज यूज करें, किसी भी और मर्द के लिए, किसी भी और और ऑरत के लिए, किसी भी और बच्चे या किसी बुड़े के लिए, तो वो sexual abusing के अंदर फाल करेंगे, sexual abusing की जो सजा है, वो साथ साल और fine, और fine maximum 500 होगा इसके अंद